नमस्कार भारत, आप सभी का Inspiring Fly पर स्वागत है। आज का टॉपिक है, ज़िंदगी में अगर खुश रहना है तो ना बोलना सीखिए। इस दुनिया में इंसान का भोला होना या सीधा होना कोई बुरी बात नहीं है, मगर उस भोलेपन की वजह से खुद का नुकसान कर बैठना ये एक गलत बात है। जैसे ऐसा कई बार होता है जब हमें ऐसा लगता है शायद हम उस इंसान को उस काम के लिए उसी वक्त ना बोल पाते तो कई मुसीबतों से बच जाते हैं, मगर हम चाहकर भी ना नहीं बोल पाते हैं। तो साफ सी बात है, आप ना नहीं बोल पा रहे हैं, उसके बस दो ही कारण हो सकते हैं। या तो आप उस इंसान से किसी न किसी वजह से दबे हुए हो, या आपके ना बोलने से वो इंसान आपसे दूर चला जाएगा, आपको इस बात का डर बैठा हुआ है। जैसे आपने एग्ज़ाम टाइम में एक बार किसी को चीटिंग करवाने के लिए हामी भर दी, फिर वो इंसान नेक्स्ट एग्ज़ाम में आपसे यही उम्मीद करेगा कि आप उसे आने वाले एग्ज़ाम्स में भी वापस से बताएंगे। उस इंसान को ये फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपका पेपर भी छूट सकता है या टीचर से डांट आपको भी पड़ सकती है, वो तो आप पर पूरी तरीके से निर्भर हो चुका है। आप लोगों को जहाँ लगे कि आपको दबाने की कोशिश हो रही है या आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया जा रहा है, बिना देर किए ना बोलो। उस वक्त किसी और के बारे में नहीं, खुद के बारे में सोचो। मान सकती हूँ डर लगेगा, मगर फ़ायदा आपका ही है। अपनी ज़िंदगी को अपने शर्तों पे जीना सीख लो। जो काम नहीं पसंद उसके लिए बेझिझक होकर ना बोलो, क्योंकि इंसान के विचारों की आज़ादी ही उसकी सबसे बड़ी आज़ादी है, जिसे कोई आपसे नहीं छीन सकता, कोई भी नहीं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है या आप आगे भी इस तरीके की वीडियो और देखना चाहते हैं, please like, share and subscribe.